नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज तारीख है आपकी तीन सितंबर 2021 की। शिक्षा संबंधित क्या सभी अपडेट हैं, एक एक करके सभी की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहली न्यूज़ है आपकी 1504 जो पदों पर शिक्षक भर्ती है, परीक्षा वो 17 अक्टूबर को होगी। ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी मैंने कल आपको आया था, वो आपको दिखा दिया था। प्रयागराज से न्यूज़ उसी के संदर्भ में प्रकाशित हुई है। इसमें अशासकीय सहायता प्राप्त विद्यालयों के सहायक अध्यापक के 1504 पद और प्रधानाध्यापक के 390 पदों पर भर्ती परीक्षा का विस्तृत कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से शासन को भेजा गया जो परीक्षा का प्रस्ताव है, उस पर मंजूरी जो है वो मिल गई है। परीक्षा अब 17 अक्टूबर को कराने का निर्णय लिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी लिखा है कि परीक्षा जो केंद्र है उनका निर्धारण 10 सितंबर तक जो है वो कर लिया जाएगा और जो 13 अक्टूबर की तारीख है उस तक प्रश्न पत्र और ओएमआर सीट सभी जनपद के मुख्यालयों को भी हर हाल में भेज दिए जाएंगे। नेक्स्ट आपकी न्यूज़ है, जूनियर हाई स्कूल में प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 17 अक्टूबर को जो है वो होगी। इसी के संदर्भ में ये भी न्यूज़ प्रकाशित हुई है। इसमें भी वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं और ये भी इसमें लिखा है कि सहायक अध्यापक की परीक्षा एक पाली मतलब पहली पाली में होगा और जो प्रधानाध्यापक की परीक्षा है वो दूसरी पाली में जो है वो परीक्षा होगी। और ये पहले जो परीक्षा है वो 11 अप्रैल को जो है वो होनी थी। नेक्स्ट आपकी न्यूज़ है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में ऑफलाइन कक्षाओं के संचालन के लिए जो प्रॉक्टर है उनका घेराव किया गया, उसी के संदर्भ में यहाँ पर न्यूज़ प्रकाशित हुई है। इसमें ये भी लिखा है कि जब J N U, B H U और राज्य विश्वविद्यालय जो है वो खोले जा चुके हैं तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय जो है वो क्यों बंद है। नेक्स्ट आपकी न्यूज़ है, आरटीआई से पहली बार एक लाख बच्चों को मिला प्रवेश। लखनऊ से न्यूज़ है कि निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार कानून जो आरटीआई है उसके तहत प्रदेश में पहली बार निन्यानवे हज़ार एक सौ अट्ठासी बच्चों को निजी स्कूलों में निःशुल्क शिक्षा के लिए प्रवेश मिला है। आरटीई जो है उसके 12 साल के इतिहास में यूपी में शैक्षिक सत्र 2021-22 में सबसे अधिक बच्चों को प्रवेश मिला है। इनको निजी स्कूल में दाखिला जो है वो दिलाया गया है। नेक्स्ट आपकी न्यूज़ भी देखिए इसी टॉपिक से ही कि एक लाख गरीब बच्चों ने पाया शिक्षा का अधिकार यूपी में पहली बार। ये करंट अफेयर में भी हो सकता है, ये आंकड़ा आपसे पूछ लिया जाए। ये भी साइड में लिखा है कि प्रवेश जो है वो बढ़ रहा है। 2018 में बयालीस हज़ार के आसपास था, 2019 में 45 और 2020 में 87,000 और अब जो है आपका जो 2021 है उसमें निन्यानवे हज़ार एक सौ अट्ठासी ये जो है कुल संख्या है। अगली न्यूज़ है, शिक्षक कर्मचारियों का होगा शत प्रतिशत टीकाकरण। शनिवार को भी जो है वो स्कूल खुलेंगे। तो इसमें लिखा है कि नौवीं से बारहवीं तक के स्कूल अब जो है वो छः दिन जो है वो चलेंगे। लखनऊ से लेकर न्यूज़ है आपकी। अवकाश जो है केवल और केवल रविवार को जो है वो रहेगा। अगली न्यूज़ है आपकी दरोगा भर्ती से रिलेटेड कि दरोगा भर्ती के लिए अक्टूबर के अंत से जो है वो परीक्षाएं शुरू होंगी।
पदों पर जो भर्ती निकली थी उसके लिए परीक्षा अक्टूबर के अंत से शुरू होगी और नवंबर के दूसरे सप्ताह तक जो है वो चलेगी। तैयारी में जुटा है भर्ती बोर्ड, साढ़े बारह लाख अभ्यर्थियों ने इसके लिए आवेदन किया है। ये भी इसमें लिखा है कि एक अधिकारी ने बताया कि जो भर्ती है ये दिसंबर तक पूरा कराने का इरादा है। इस भर्ती के लिए मई और जून में आवेदन लिए गए थे और इन अभ्यर्थियों की लिखित परीक्षा कराने के लिए कम से कम 20 दिन का समय जो है वो लगेगा। नेक्स्ट आपका है टीकाकरण के लिए एएनएम के बजाय स्टाफ नर्स की भर्ती है। ये भी साइड में लिखा है कि एएनएम से दुगना होता है स्टाफ नर्स जो है उसका वेतन। इसमें सरकार पर जो आर्थिक बोझ पड़ रहा है उसके बारे में लिखा है कि कोरोना जो वैक्सीन है उसके लिए जो है एएनएम के बजाय स्टाफ नर्स की भर्ती कर दी और उसका जो वेतन होता है वो ज़्यादा होता है, उसी के बारे में यहाँ लिखा है। नेक्स्ट है आपका न्यूज़, बेसिक शिक्षा के तिहत्तर जो शिक्षक हैं उनको राज्य पुरस्कार मिलेंगे। यहाँ पर यह भी क्लियर किया गया है कि इस बार जो सम्मान समारोह है वो राज्य स्तरीय ना होकर के जिला स्तरीय होगा और जिला अधिकारी शिक्षकों को चार सितंबर को सम्मानित जो है वो करेंगे। ये भी लिखा है कि इससे पहले बेसिक शिक्षा विभाग ने पुरस्कारों की जो प्रक्रिया थी उसको स्थगित कर दिया था, लेकिन शिक्षकों के विरोध के कारण गुरुवार को विभाग ने इसके संदर्भ में सूची जो है वो जारी कर दी है। नेक्स्ट आपकी न्यूज़ है, बिना बैग यूनिफॉर्म स्कूल जा रहे हैं बच्चे, लापरवाही। लखनऊ से न्यूज़ है कि सत्र शुरू होने के पाँच माह बाद भी जो सुविधाएं हैं वो नहीं मिली हैं। सरकारी और सहायता प्राप्त स्कूलों का जो है वो मामला है। इसमें अलग अलग जो फीस है वो भी जो है वो लिखी है। नेक्स्ट आपकी न्यूज़ है, ए एल यू जो है उसने देर रात जारी किए रिजल्ट। एल यू मतलब लखनऊ विश्वविद्यालय को लेकर बताया, यूजी और पीजी जो परीक्षाएं उसके नतीजे गुरुवार देर रात वेबसाइट पर जारी कर दिए हैं, जो भी इससे संबंधित अपना रिजल्ट देख सकते हैं। नेक्स्ट आपकी न्यूज़ है, सीआरपीजी कॉलेज में स्नातक की जो मेरिट लिस्ट है वो जारी की गई। यहाँ पर देखिए अलग अलग कोर्सेज वाइज है, जिसमें बीए बॉयज़, बीए गर्ल्स इस टाइप से, बीएससी की भी है, इस टाइप से अलग अलग वर्ग की है, बीकॉम की है, इस टाइप से आप जो भी हैं देख सकते हैं। अगली और इस वीडियो की लास्ट न्यूज़ देखते हैं जो कि करंट अफेयर है। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करते रहिएगा कि भारत और कजाकिस्तान जो है उसके बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास जो है वो शुरू हुआ है। तो आपसे पूछा जाता है उसका नाम क्या है, तो उसका नाम है काज इंड 21। ये ट्रेनिंग जो है नोड आयसा बीबी कजाकिस्तान जो है उसमें शुरू हुआ है। ये अभ्यास दोनों देशों की सेना के वार्षिक द्विपक्षीय जो संयुक्त अभ्यास है उसका पांचवा संस्करण है और 10 सितंबर 2021 तक जारी रहेगा। अभ्यास का जो चौथा संस्करण है वो सितंबर 2019 में भारत के पिथौरागढ़ में जो है वो आयोजित किया गया था। कई बार ये भी पूछ लिया था, नाम ही इसका लिख दिया गया कि किन दो देशों के बीच जो है ये संयुक्त सैन्य अभ्यास है। तो यही था हमारे आज के इस ओवरऑल अपडेट में। आज के में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा और लोग साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।